हेलो फेंड विल्कम बेक्टो माई चैनल लेगें आज को मार्केट कुछ मिला के थोड़ा डाउन था नियरबोर 0.6% डाउन हुआ है नियरबोर 60 पॉइंट से आद पास ये प्लोज हुआ है गिर कर तो वही पूराना जो कल से वही बोल रहा हूं कि मार्केट का जो कि एक सास्टेन लेवल क्रेट कर रहा है तो फीद से मैं एक ही लेवल बुलूंगा क्योंकि नियुक्त लेवल जेनरेट नहीं हो रहा है अभी तक मार्केट का ऊपर का जो लेवल था आज वही उपर 10400 की उपर था नीचे जो सापोर था पूर 300 का आसपार वह आज लो दिखाया है 10346 आसे कुछ मार्केट में भोला ड्रीट ही नहीं रहा है एक सौर्ट टम कॉंसलेशन फेट में चला जाया है आरे साही में थोड़ा बहुत नेगिटिव लग रहा है क्योंकि ये 50 का नीचे क्लोजिन हुआ है मागर उतना ज्यादा ये गिरने का कुछ चांसे नहीं लग रहा है अभी तक चार्ट में देख पा रहा हूं तो इसका अगर मैंने एक बार ओडी से क्रॉस टेक करें तो उसमें भी सेम चीज दिखा रहा है यह अलग उडीज यह वाला उडीज जो फार्ट यह वाला चार्ट से भी हम लोग को यह की पता चल रहा है कि थोड़ा बहुत डाउन मूंड में चला गया है हो सकता है कि यह पर कुछ सस्टेंड करें मगर यह भी हो सकता है कि एक भुलाट भुलाट जो मार्केट रहता है उसमें से मार्केट कुछ दिन कॉंपलेट करेगा उसके बार थोड़ा बहुत रिवार्स और बाउंट प्रेक मरेगा जो भी मार्केट में जो भी इस प्लेस्न पे जो भी पर्चिस हुआ था उसका थोड़ा प्रॉफिट बॉकिंग होगा इस पर सेंटीमेंटल हम लोग क्या करते हैं कि एक बार शॉट्ट टाम में एक बारवर्फिट बॉकिंग कर लेग ते हैं उसके बाद थोड़ा बहुत देख पा रहे हैं कि मार्केट अभी जो सस्टेंग जो लेवल है यह लेवल पर आके सस्टेंग करें तब मार्केट में थोड़ा बहुत ज्यादा वॉल्यूम देखेंगे उसके हिसाब से एक बार आपार जो रान है उसको हम लोग कि देख पाएंगे यह था अज का निप्टी का अपडेट ऐसे कुछ नहीं है कि निप्टी में बहुत ज्यादा गिरावट देख सकते हैं क्योंकि यह जो मार्क तीन घंटा का जो चार्ड में में देख लेता हूं तो इसके हिसाब से अभी भी मार्केट में जो पोजिशन है उसमें ऐसे कुछ पैनिक क्रियेट करने का कोई मार्केट का चार्ड ट्राफ रेडी नहीं हुआ है हो सकता है कि यह जो यह मेरा थोड़ा एजंसन है कि यह वाला जो उडित का जो बार देख पा रहे हुए यह साय जेलर क्रियेट कर सकता है किसी भी वक्त में मतलब आप अगर अगर यह 10,280 के नीचे क्लोज हुआ तब मेरा व्यू थोड़ा हो सकता है मगर तब तक के लिए यह जो मार्केट है 10,300 के आसपास एक बार पार्टेश होना चाहिए उसके बाद जो स्टॉपलोस है वो 30,40 पॉइंट का एक पास स्टॉपलोस लखके फिर से हम लोग 200 पॉइंट का प्रॉफिट लेने के लिए थोड़ा ओएट कर सकें आज के लिए अपडेट यह है और कुछ न्यूज और अपडेट मेरे तो हम जुरूद आपको पोस्ट करेंगे आपको पहले से भी बता रहा था कि 34 जो लेवल है इसके बीच में मार्केट भुम रहा है तो यूँ आप टू मार्क तीस पॉइंट तो इस वीडियो को लाइक करिये इस वीडियो को शेयर करिये और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरा पहले लास्ट वाला जो वीडियो था उसमें मैंने वीडियो का कुछ ट्रीक्स दिया हूँ अगर आपको पसंद आए तो उस वीडियो को भी लाइक और शेयर करना थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो बाइबाइब गाईज झाल झाल हुआ झाल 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 झाल